नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे vastu gyan ganga यूट्यूब चैनल पर। पितृ पक्ष में कुत्ते को एक चीज़ जरूर खिलाएं, आपके सभी दुश्मनों का नाश होगा, आपके ऊपर पितृ प्रसन्न होंगे और आपके ऊपर से पितृदोष दूर हो जाएगा। पितृ पक्ष में प्रतिदिन पितरों के नाम से तर्पण करें, पितरों के नाम से श्राद्ध करें, पितरों के नाम से ग्रास निकालें। जब पंचग्रास निकाला जाता है, जिसे गौग्रास कहते हैं, तो उसमें सबसे पहला अग्नि का होता है, दूसरा गाय का होता है और तीसरा जो ग्रास होता है वो होता है कुत्ते का। पितृ पक्ष में कुत्ते के जो हम चीज़ें खिलाते हैं उससे पितृ प्रसन्न हो जाते हैं और कुत्तों को ज़रूर खिलाना चाहिए। शास्त्रों के हिसाब से भी कहा गया है, आपने सुना भी होगा, धर्मराज युधिष्ठिर के साथ कुत्ता चला था। जब धर्मराज युद्ध पांडवों ने अपना शरीर त्यागा था तो स्वयं धर्मराज कुत्ते का उदाहरण करके उसके साथ चले थे। तो कुत्ते को रोटी खिलाने से हमारी ग्रह दशा तो शांत होती होती है, साथ ही हमारे ऊपर पितरों का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। हमारे ऊपर जो ग्रह दशाएँ वह शांत हो जाती हैं। तो प्रतिदिन आपको पितृ पक्ष में कुत्ते को जरूर यह चीज़ खिलाएं, इससे आपकी सारी परेशानी, सारी व्याधाएं दूर हो जाएंगी। दोस्तों, बहुत से लोग कुत्ते को घर पर पालते हैं। कुत्ता वफादार जानवर के साथ साथ में शगुन शास्त्र के हिसाब से भी कुत्ते का विशेष महत्व है। अगर हमारे ऊपर कोई परेशानी आने वाली होती है या कोई विपदा आने वाली होती है तो कुत्ता हमें पहले ही आगाह करा देता है। अगर हम प्रतिदिन कुत्ते को यह चीज़ खिलाते हैं तो पितृ पक्ष में, वो भी पितृ पक्ष में, तो इसका विशेष महत्व है। देखो, सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि प्रतिदिन आपको कुत्ते को पूड़ी पर खीर रख करके खिलानी चाहिए। प्रतिदिन आपको कुत्ते को पूड़ी पर खीर रख के खिलानी चाहिए। साथ ही एक परांठा बनाएं, उस पर तेल चुपरें और उस पर आपको मीठा रखना है। सरसों का तेल चुपर के उस पर मीठा रखना है और वह आपको कुत्ते को खिलाना है। इसका विशेष महत्व है। कुत्ते को आप प्रतिदिन ब्रेड भी खिला सकते हैं, बिस्कुट भी खिला सकते हैं। तो आपको कुत्ते को प्रतिदिन कुछ ना कुछ ज़रूर खिलाना है, इसका विशेष महत्व होता है। और देखना, अगर आप ये नियम निभाते हैं तो बहुत ही जल्दी आपको प्रभाव भी दिखेगा, आपकी परेशानियां दूर होना शुरू हो जाएंगी, आपके ऊपर जो कष्ट हैं वह दूर होना शुरू हो जाएंगे। इसका विशेष महत्व माना जाता है। आप ज़रूर यह उपाय करें। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। तो प्रतिदिन कुत्ते को आप ये चीज़ ज़रूर डालें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट जानकारी के लिए नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो को शेयर करें, चैनल में।